हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Madhulika UP RBL। मैं हूं Madhulika फ्रेंड। आप लोग कैसे? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड सॉरी, मैंने दो दिन वीडियो नहीं लोड कर पाई क्योंकि मेरी तबीयत नहीं सही थी, इसके लिए मैं कोई वीडियो नहीं डाल पाई हूँ और ना ही मैं कोई स्किन रूटीन लेके आई हूँ। मैं एक प्रॉपर वीडियो लेके आई हूँ आप लोगों के सामने। मैं एक दीदी के बारे में बात करने वाली हूँ। मैंने उनकी वीडियो देखी और वीडियो में ऐसे नहीं देखती थी, और परसों मैंने उनकी वीडियो देखी। मैंने सोचा क्यों ना उनकी मैं एक वीडियो बनाऊं और उनको भी सब लोग जाने और सब लोग उनका सपोर्ट करें। तो फ्रेंड, मैं आज एक ऐसी दीदी के बारे में बात करने वाली हूँ जिनके चैनल का नाम है Riya Rajawat. Riya Rajawat करके एक दीदी हैं और उनकी, उनके दो बच्चे हैं, एक लड़का है एक लड़की है, और उनके हस्बैंड शहीद हो गए हैं। उनकी शादी के तीन साल बाद उनके हस्बैंड इस दुनिया से चले गए थे, देश के नाम पे, देश को कुर्बान हो गए, देश पे शहीद हो गए। तो फ्रेंड, मैं बात करने वाली हूँ क्योंकि वो यूट्यूब पे वीडियो बनाती हैं, वो भी कैसे चोरी चुपके से, उनके घर वालों को नहीं मालूम कि वो यूट्यूब पे वीडियो बनाती हैं। वो खुद बताई हुई कि मतलब मेरे घर वाले नहीं उनको पता कि ये यूट्यूब पे वीडियो बनाती हैं। तो फ्रेंड, कहने का मतलब यही है कि एक, एक नारी अपने बच्चों के लिए, एक माँ अपने बच्चों के लिए इतना सब कुछ कर रही हैं। वो बताती हैं मैं जो भी आई हूँ, जो वीडियो में हूँ, तो अपने बच्चों के लिए हूँ, अपने बच्चों के लिए, क्योंकि वो चाहती हैं कि मेरे बच्चे जो कुछ बने और बन के अच्छे से कुछ करें ताकि उनको खुशी मिले और उनके हस्बैंड जहाँ हों इस दुनिया में उनको भी खुशी मिले। तो फ्रेंड, ये यूट्यूब प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है। इसमें सब जितनी हमारी पूरी फैमिली है एक दूसरे का बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। जो छोटे यूट्यूबर हैं उनको हम लोग आगे ले जाते हैं, आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि जो बड़े यूट्यूबर हैं वो भी धीरे धीरे करके, कहते हैं ना कि राई से पर्वत होता, मतलब जब छोटा सा राई होता वो धीरे धीरे जब कोई काम करता तो वो पर्वत बन जाता। तो वैसे ही वो दीदी भी लगी हुई, अभी उनको उतनी कामयाबी नहीं मिली है क्योंकि उनके चैनल में सब्सक्राइबर तो कंप्लीट कर ली हैं, वो लगभग तीन हज़ार सब्सक्राइबर हो रहे हैं उनके, अभी पूरे नहीं हुए, मगर उनका वॉच टाइमिंग नहीं पूरा हुआ। तो फ्रेंड, मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि हम लोग भी उनका सपोर्ट करें। और उनके चैनल में भी कई लोग निगेटिव कमेंट करते हैं, तो फ्रेंड आप लोग निगेटिव कमेंट मत कीजिए। उनके दर्द को समझिए, उनकी वो समझिए कि वो कितना अपने आप को मज़बूत बनाती हैं, किसके लिए, अपने बच्चों के लिए। एक माँ सब कुछ झेल सकती है, बिना खाए रह सकती है और बिना कहते ना दो तीन दिन बिना खाए रह सकती हैं। कपड़े भी फटे पुराने पहन सकती हैं, सब चीज़, मगर अपने बच्चों को कभी भूखा नहीं रख सकती, अपने बच्चों को कभी कपड़े ख़राब नहीं पहनाएँगी, अपने बच्चों को सबसे आगे ले जाने की कोशिश करती है। तो फ्रेंड, हम लोग क्यों ना उनका सपोर्ट करें, हम सारे लोग उनका सपोर्ट करें, क्योंकि वो भी, उनका भी चैनल ग्रो करें। तो फ्रेंड, कहते हैं ना कि मतलब देने वाला तो ऊपर वाला होता है, मगर हाँ किसी का सहयोग होता है। तो हो सकता है हमारे आपके सहयोग से उनकी भी लाइफ सुधर जाए। तो सब लोग उनको बहुत, कुछ लोग तो उनके के निगेटिव कमेंट करते हैं कि आपको जॉब करना चाहिए, ये है, वो है। उनके दो बच्चे हैं, वो कैसे अपनी जॉब कर लें। अभी दो बच्चे हैं ना, बच्चों की परवरिश सबसे बड़ी जॉब होती है बच्चों की परवरिश। वो अच्छे से अपने बच्चों को संभाल रहे हैं, बच्चे की परवरिश करें, इससे ज़्यादा और जॉब क्या चाहिए? क्योंकि उनको बच्चे को कोई गाइड देने वाला नहीं है। हाँ वो सास ससुर के साथ में है, मगर जो माँ बाप अपने बच्चों को गाइड देंगे, वो सास ससुर देंगे, मगर उतना नहीं दे पाएँगे। माँ और बाप अगर अपने बच्चों को डांटता है तो बच्चे को बुरा नहीं लगेगा। अब अगर यही दादी, बाबा, नानी, नाना, चाची, चाचा जो भी उनको अगर डांटेंगे तो बच्चों को बुरा लगता। तो फ्रेंड बस यही चाहते हैं कि उनको भी सपोर्ट करना चाहिए ना हम लोगों को, क्यों हम लोग सपोर्ट उनका नहीं कर रहे हैं। हम लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा उनकी वीडियो वॉच करें ताकि उनका जो टाइमिंग है, वॉच टाइमिंग कंप्लीट नहीं हुआ वो भी कंप्लीट हो जाए, क्योंकि वो हम लोगों के लिए इस देश से गए हैं। उनके हस्बैंड जो हैं देश के लिए निछावर हो गए, उनकी जान गई, शहीद हो गए, वो आर्मी में थे, इसके लिए वो शहीद हो गए। तो हम लोग भी उनको आगे ले जाएं फ्रेंड। तो फ्रेंड मैं सोचती हूँ, मैं ये वीडियो क्यों डाली हूँ, मैं ये सोचती हूँ शायद मेरी वजह से किसी का भला हो जाए। मैं अपना उतना भला नहीं करना चाहती, किसी और का भला हो जाए मेरी वजह से, क्योंकि ये हो सकता है कि मेरी वीडियो ज़्यादा, जैसे जितने लोग मुझे जानते हैं तो मेरी वीडियो देखेंगे तो उनको पहचानेंगे, उनके चैनल पे जाएंगे, विजिट करेंगे और उनको देखेंगे, उनका चैनल देखेंगे। तो बस यही वीडियो बनाने का एम रहता है। तो फ्रेंड एक बात और बोलेंगे अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बगल में बेल आइकन है उसे भी बजा दें, जैसे कि मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुंचेगा। और फ्रेंड, अगर वीडियो में थोड़ा सा किसी का दर्द और दुख समझ में आए तो प्लीज़ लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग उनका सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे।